नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे basic need of modulation. Modulation की क्या ज़रूरत होती है। आपने हमारे लास्ट लेक्चर में देखा था कि जब हमने वायरलेस communication system की बात की थी तो एंटीना से पहले हमने एक मॉडुलेटर लगाया था। तो आज हम इसके बारे में बात करने वाले हैं कि इस मॉडुलेटर को हम क्यों लगाते हैं। तो सबसे पहले ही इसकी ज़रूरत होती है एंटीना की हाइट हमें अगर कम करनी है, क्योंकि हमें जब ट्रांसमिशन करना है तो हम ये नहीं चाहते कि बहुत ज़्यादा हाइट का एंटीना हो, क्योंकि आपने पहले देखा होगा कि जो वायरलेस डिवाइसेज होती थी फॉर द वायरलेस ट्रांसमिशन, उनमें बहुत बड़े बड़े एंटीना होते थे। आजकल वो बहुत छोटे हो गए हैं। तो आपको इससे समझ में आएगा कि एंटीना की हाइट किस तरीके से कम की जाती है। तो पहला इसका ज़रूरत होता है वो है रिड्यूसिंग anteena हाइट। तो for proper transmission and reception through an antenna, minimum height of antenna should be lambda by four. अगर आपको प्रॉपर एंटीना से ट्रांसमिट करना है, रिसीव करना है, तो उसके लिए उसकी हाइट है वो लैम्डा बाई फोर होनी चाहिए। कुछ जगह आपको लैम्डा बाई टू भी मिलेगी, क्योंकि डिपेंड करता है एंटीना क्वार्टर वेव है या हाफ वेव है, तो उसके हिसाब से इसकी हाइट होती है। Generally we prefer lambda by four. तो लैम्डा हम जानते हैं, lambda is equal to V upon F, V the velocity, because यहाँ पर जो ट्रांसमिशन होगा वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का होगा, तो electromagnetic waves travel with the speed of light. तो हम we upon F को लिख सकते हैं सी अपॉन एफ, क्यों वेलोसिटी है वो सी के बराबर हो गई। यहाँ पर सी की वैल्यू कितनी होगी, three into ten to power eight metre per second. तो हम कह सकते हैं कि minimum height S T min is equal to C upon four F. जब मैंने यहाँ पर ऐसे पुट किया तो सी अपॉन फोर एफ हो गया। अब इसे प्रैक्टिकली समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। वॉइस सिग्नल की आप फ्रीक्वेंसी जा-, जानते हैं कि अगर मैं वॉइस सिग्नल की बात करता हूँ तो वॉइस सिग्नल 300 हर्ट्ज से लेके 3.5 किलो हर्ट्ज तक होता है। मान के चलिए कि मेरे को इसे ट्रांसमिट करना है, तो मैंने मान लिया कि मैं 3 किलो हर्ट्ज का सिग्नल है उसे ट्रांसमिट करना चाह रहा हूँ। एक फ्रीक्वेंसी को लेकर हम एनालाइज कर रहे हैं कि इस 3 किलो हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी को ट्रांसमिट करना है, तो इसके लिए एस टी अगर हमें निकालना है तो क्या आएगा, तो S T is equal to आपको पता है सी की वैल्यू होती है three into ten to power eight upon four into F, जो आपने लिया है 3 किलो हर्ट्ज है तो टेन टू पावर थ्री कर देंगे, तो ये कितना आएगा, अगर आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये 25,000 मीटर्स और I can say 25 kilometre. तो इसका मतलब ये हो गया कि अगर आप इस सिग्नल को ट्रांसमिट करना चाह रहे हैं, यहाँ पे आपने कोई एंटीना लगाया और इसके थ्रू आप इसे ट्रांसमिट करना चाह रहे हैं, तो इस एंटीना की जो हाइट होगी वो कितनी होगी, 25 किलोमीटर। ऐसा पॉसिबल है क्या? आप कोई एंटीना बना सकते हैं जो 25 किलोमीटर लंबा हो, ऊंचाई हो उसकी? नहीं, तो ये फिजिकली पॉसिबल नहीं है।
और हमें सिग्नल तो इस फ्रीक्वेंसी का ट्रांसमिट करना ही करना है, क्योंकि वॉइस सिग्नल अगर आप देखें तो इसी रेंज में आ रहा है। तो क्या किया जाए, इसके लिए सिंपल सा सॉल्यूशन यही होता है कि हम सिग्नल को मॉडुलेट करें। तो हम क्या करेंगे कि जो थ्री किलोहर्ट्ज़ का सिग्नल है इसे हम एक मॉडुलेटर में अप्लाई करेंगे। यहाँ पर हमने एक मॉडुलेटर लिया और मॉडुलेटर क्या करेगा, इसकी फ्रीक्वेंसी को चेंज कर देगा। Basically modulation is the process of increasing the frequency of the signal to reduce antenna height. Antenna की हाइट कैसे रिड्यूस होगी उसे आप देखिएगा। तो हमने मान लिया कि हमने मॉडुलेटर इस तरीके से लगाया कि इसकी फ्रीक्वेंसी थ्री मेगाहर्ट्ज़ में कन्वर्ट हो गई। अभी कैसे कन्वर्जन होता है, कैसे, ये आपको आगे फर्दर लेक्चर्स में देखना होगा जब हम modulation करेंगे। अभी आप ये समझ लीजिए कि मॉडुलेटर एक ऐसी डिवाइस है जिसकी हेल्प से हम फ्रीक्वेंसी इंक्रीज कर सकते हैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से। तो हमने थ्री किलो हर्ट्ज से इसे थ्री मेगा हर्ट्ज में कन्वर्ट कर लिया। अब इस केस में हम एच टी निकालते हैं तो एच टी कितना आएगा, C three into ten power eight इसकी वैल्यू है, अपॉन फोर इंटू एफ। इस केस में अब जो एफ है वो थ्री मेगा हर्ट्ज हो जाएगी, क्योंकि इससे हमें ट्रांसमिट करना है। यहाँ पर मैंने एंटीना लगाया, इससे हमें ट्रांसमिट करना है इस पर्टिकुलर सिग्नल को। तो four into F three into mega hertz है तो टेन पावर सिक्स हो जाएगा। तो आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये ट्वेंटी फाइव मीटर, तो ये एंटीना ट्वेंटी फाइव मीटर का आएगा। तो ये प्रैक्टिकली पॉसिबल है, पच्चीस मीटर हाइट का एंटीना आप आसानी से बना सकते हैं। आप और एंटीना की हाइट कम करना चाह रहे हैं तो और इसे बढ़ा सकते हैं, थर्टी मेगाहर्ट्ज़ कर देंगे तो टू पॉइंट फाइव मीटर ही रह जाएगी हाइट एंटीना की। तो आप इसे देख पा रहे हैं कि अगर हम फ्रीक्वेंसी इंक्रीज कर रहे हैं तो एंटीना की हाइट रिड्यूस हो रही है। तो we can reduce antenna height by using modulation. तो ये इसका पहला एप्लीकेशन हो जाता है। उसके बाद दूसरा इसका जो इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है modulation का आप कह सकते हैं, that is use for the multiplexing. तो multiplexing is the process of transmission of multiple number of signals through a single channel at the same time. क्योंकि हम वायरलेस कम्युनिकेशन की बात कर रहे हैं तो हमें जो सिग्नल्स हैं वो फ्री स्पेस में ट्रांसमिट करने हैं। मान चलिए कि मेरे पास थ्री सिग्नल हैं, ऑडियो वन, ऑडियो टू, ऑडियो थ्री। तो ऑडियो सिग्नल है तो उसका फ्रीक्वेंसी रेंज आप जानते हैं ट्वेंटी हर्ट्ज से ट्वेंटी किलो हर्ट्ज होगा। तीनों ऑडियो सिग्नल है तो तीनों का रेंज सेम होगा। अब इनको मेरे को फ्री स्पेस में भेजना है, तो फ्री स्पेस में, फ्री स्पेस तो फ्री है, वहाँ पे कोई ऐसा वायर नहीं है, कुछ नहीं है। अब तीनों को फ्री स्पेस में आप छोड़ देंगे और तीनों की फ्रीक्वेंसी रेंज सेम है, तो क्या होगा, ये तीनों एक साथ इंटरफेयर कर जाएंगे और सिग्नल हमारा ख़राब हो जाएगा। जो कंपोजिट सिग्नल होगा वो ख़राब हो जाएगा, हम किसी को भी रिकवर नहीं कर सकते हैं। तो अगर हम विदाउट modulation, ये जो केस हमने दिखाया है, ये दिखाया है कि हमने modulation नहीं किया है, तो उस केस में आप सभी सिग्नल्स को सेम रेंज के हैं उन्हें नहीं भेज सकते।
तो generally without modulation multiplexing is not possible, आप यहाँ से समझ पा रहे होंगे। अब क्या किया जाए, इसके लिए सिंपल सा वही समाधान है, modulation. क्या किया हमने, देखिए ऑडियो वन है उसे हमने 92.7, अ, मेगाहर्ट्ज से फ्रीक्वेंसी मॉडुलेट किया है। हम एफएम लिखा है, था फ्रीक्वेंसी modulation, तो 92.7 मेगाहर्ट्ज से इसे हमने फ्रीक्वेंसी मॉडुलेट किया। तो इस केस में जो यहाँ पर सिग्नल आ जाएगा उसकी वैल्यू जो होगी वो होगी 92.7 मेगाहर्ट्ज। इससे जो सिग्नल जाएगा वो इस रेंज का होगा। ऐसे ही जो दूसरा सिग्नल है वो इस समय होगा 93.5 मेगाहर्ट्ज, सिमिलरली 101.1 मेगाहर्ट्ज। तो देखिए यहाँ पर ऑडियो सिग्नल है, यहाँ पर एक जैसे सिग्नल है, लेकिन हम उन्हें डिफरेंट डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज पर भेज रहे हैं। तो अब ये फ्री स्पेस में जाएंगे तो कोई इंटरफेरेंस नहीं होगा और ये करप्ट नहीं होंगे। तो आप आसानी से इस सिग्नल को, आ, रिसीवर पर रिकवर कर सकते हैं। ठीक है, तो in wired communication modulation is needed for the purpose of multiplexing. Wired communication की बात करेंगे, तार से यहाँ पर हम रिसीवर को और ट्रांसमीटर को कनेक्ट कर रहे हैं, तो उस जगह पर एंटीना का तो कॉन्सेप्ट नहीं आएगा क्योंकि वायर आप यूज कर रहे हैं। तो multiplexing के लिए बेसिकली modulation की जरूरत पड़ती है। लेकिन in case of wireless communication modulation is needed to reduce antenna height. Wireless में तो एंटीना हम यूज करते हैं, तो एंटीना की हाइट इससे हम कम करते हैं और multiplexing करते हैं। तो I think ये समझ में आया होगा।